हमारे उज्जैन शहर के अंदर महिलाओं के साथ, बेटियों के साथ बलात्कार हो रहा है, उसका परिवर्तन करने के लिए ये लोग सब लोग सड़क पे आ चुके हैं, उसका परिवर्तन होके रहेगा। पहली बात तो ये है कि जो मंत्री जी हैं उनका परमिट खत्म होने को आया है, टेम्परेरी परमिट था वो भी खत्म हो जाएगा। निश्चित रूप से कमलनाथ जी की सरकार बन रही है। ये कांटा तो निकाल के फेंका जाएगा, कांटे की कोई टक्कर नहीं, एक तरफा चुनाव है। हम क्लीन स्वीप होकर के निकाल के लाएंगे पूरा के पूरा मध्य प्रदेश और 170 प्लस हम लोग जाएंगे निश्चित रूप से।
तो MP Tak पहुंच गया है उज्जैन और इस वक्त हम मौजूद हैं उज्जैन की दक्षिण विधानसभा सीट पर, जहां से कांग्रेस के प्रत्याशी Chetan Yadav हमारे बीच मौजूद मौजूद हैं और इस वो इस वक्त यहां पर अपना जनसंपर्क भी कर रहे हैं। और चेतन जी से जानेंगे क्या तैयारी है चुनाव की। चेतन जी, अब बहुत कम समय बचा है अब वोटिंग में, क्या लग रहा है आप जनसंपर्क कर रहे हैं, कैसी तैयारी है, अंतिम जो समय है ये उसमें कैसी फाइट लग रही है?
बिल्कुल आपने सही कहा कि बहुत कम समय बचा है रिजल्ट डिक्लेयर होने में और उज्जैन शहर में उज्जैन दक्षिण की जनता ने अपना मन बना लिया कि उनको परिवर्तन करना है। परिवर्तन करना है इसलिए परिवर्तन करना है कि आपके अगर कैमरामैन से आप कहेंगे तो ये बताइए कि हमें की तरह ये भी सब इंसान हैं, ये हमारी गरीब माताएं बहनें हैं, नारकीय जीवन ये लोग जी रहे हैं, ये नर्क के जीवन से बाहर निकलने के लिए परिवर्तन चाहते हैं। हमारे उज्जैन शहर के अंदर महिलाओं के साथ, बेटियों के साथ बलात्कार हो रहा है, उसका परिवर्तन करने के लिए ये लोग सब लोग सड़क पे आ चुके हैं, उसका परिवर्तन होके रहेगा। आप देखिए अब महाकाल लोक के अंदर भ्रष्टाचार हो रहा है, नौजवान बेरोजगार हो रहा है, चारों तरफ अत्याचार हो रहा है। ऐसी स्थिति में यहाँ के उच्च शिक्षा मंत्री में अभी अभी शिकायत मेरे को सब लोग कर रहे थे कि स्कूलों में पढ़ाया नहीं जा रहा। तो इन सब हालातों को देखते हुए आज ये लगता है कि निश्चित रूप से उज्जैन जीतने की तैयारी में है। इस बार उज्जैन जीतेगा, उज्जैन की वो सब समस्याओं पे निराकरण जीतने वाले हैं जिनके खोखले वादे भारतीय जनता पार्टी के नेता करते आए हैं।
Mohan Yadav बीजेपी से खड़े हैं और शिक्षा मंत्री हैं, बड़ा नाम भी है, आपको पहली बार टिकट मिला है इस बार, तो क्या लग रहा है, थोड़ी चुनौती नजर आ रही है?
पहली बात तो यह है कि जो मंत्री जी हैं उनका परमिट ख़त्म होने को आया है, टेम्परेरी परमिट था वो भी ख़त्म हो जाएगा। निश्चित रूप से कमलनाथ जी की सरकार बन रही है। दूसरी बात आप कर रहे हैं भारी भरकम, तो ये भारी भरकम वोट ये हैं, आप इनके चेहरे देखिए, ये वोट जो है उनको तब भी चाहिए तो रब भी चाहिए। आज की तारीख में उज्जैन शहर की दक्षिण विधानसभा के लोग नोट के खिलाफ वोट का चुनाव लड़ रहे हैं। किसके खिलाफ लड़ रहे हैं? तो नोट के खिलाफ वोट का चुनाव इसलिए लड़ा जा रहा है कि कुछ कतिपय लोग ये सोचते हैं कि गरीब आदमी का ईमान बिकने के लिए होता है, पर गरीब आदमी सबसे ज़्यादा ईमानदार होता है। और जिनको आप भारी भरकम बात कर रहे हैं, मेरी नज़र में वो इतने हल्के हैं कि शायद आप इनसे पूछेंगे कभी Mohan Yadav जी आपके इधर आए थे इस जगह तक?
आया था, पर वो कल परसों हमने निवेदन भी।
करा था पर वो नहीं आए वहीं से।
ये ये हाल है कि यहाँ पर जो जनप्रतिनिधि जनादेश प्राप्त करने के बाद इनकी सेवा के लिए होने चाहिए, वो हुक्मदार हो गए हैं और सेवादार जिनके बनना चाहिए उन लोगों पे हुक्म चलाते हैं और इन लोगों को परेशान कर रखा है।
ओपिनियन पोल आ रहे हैं, कांग्रेस को थोड़ी बढ़त मिलते दिख रही है, लेकिन फाइट नेक टू नेक नजर आ रही है, उसको लेकर क्या बोल?
देखो, इसको कांटे का मुकाबला लोग कह रहे हैं, पर ये कोई कांटे का मुकाबला नहीं है, क्योंकि कांटा तो सबसे बड़ा भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश के विकास में, नौजवानों के रोजगार में, महिलाओं और बच्चियों के सुरक्षित भविष्य में, तो ये कांटा तो निकाल के फेंका जाएगा। कांटे की कोई टक्कर नहीं, एक तरफा चुनाव है। हम क्लीन स्वीप होकर के निकाल के लाएंगे पूरा के पूरा मध्य प्रदेश और 170 प्लस हम लोग जाएंगे निश्चित रूप से।
ये नया आंकड़ा आपने दिया है, इससे पहले जितने भी नेताओं से मिले उन्होंने 150 बोला, 125, आप 170 प्लस बहुत बड़ा दावा कर रहे हैं।
मैं इतना बड़ा दावा इसलिए कर रहा हूँ कि पिछले पाँच, दस, पंद्रह दिन से चुनाव में जिस तरह से परिवर्तन आ रहा है और जनता का उत्साह और समर्थन चारों तरफ आप भी सब दूर कवर कर रहे हैं, आपको भी देखने में आ रहा होगा, तो निश्चित रूप से अब जो है धीरे धीरे चुनावी रंग जो है कांग्रेस के पक्ष में बनता जा रहा है और सिर्फ और सिर्फ तिरंगा झंडा लहराने वाला है, जिसके अंदर सब लोगों की जगह होने वाली है। सबसे ज़्यादा गरीब और किसानों और नौजवानों के काम होने वाले हैं, उस उमंगों के साथ मध्य प्रदेश में सरकार बनेगी।
महाकाल लोक का आपने जिक्र किया था, बाबा महाकाल की नगरी है और महाकाल लोक में भ्रष्टाचार के आरोप कांग्रेस लगा रही है, वही आरोप बीजेपी कांग्रेस पे लगाती है पंद्रह महीने की सरकार पर कि उस समय जो भी कुछ आवंटित किया गया था उसकी वजह से ये भ्रष्टाचार हुआ, इस पर क्या कहें?
हाँ, ये कहते हैं हाथ कंगन तो आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। तो जो चीज़ तथ्यों पे आधारित है उसके लिए कोई कुछ भी कहे तो उसका तो कोई कुछ नहीं कर सकता। महाकाल लोक में मूर्तियां लोगों ने गिरते हुई देखी हैं, पत्थर गिरते हुए देखे हुए हैं, चाइना की लाइट बंद होते हुए देखी हुई है, कॉरिडोर को छोटा पड़ते हुए देखा हुआ है। जब आप लोग इतना ही महाकाल लोक के महाकाल लोक का नाम ले रहे हैं तो भगवान महाकालेश्वर में श्रद्धालु कितने आते हैं, क्या इसका सर्वे नहीं कर पाए थे आप लोग? क्राउड मैनेजमेंट का बिना ध्यान रख करके आप उसका काम कर रहे हैं। पिछली नागपंचमी पे और शिवरात्रि पे उज्जैन शहर में इतना क्राउड था, इतना क्राउड था, इतने श्रद्धालु थे कि वहाँ पर हादसे होने की नौबत आ गई थी। आपने फ़ोटो देखे होंगे, सारी न्यूज़ चैनल्स लोगों ने दिखाए हुए हैं। तो रही बात रही बात यह कि महाकाल मंदिर आप शुल्क वसूल कर रहे हैं, क्यों वसूल कर रहे हैं? भगवान के दर्शन के लिए भी शुल्क देने होंगे, अलग अलग स्तर के शुल्क दे रहे हैं आप लोग। तो ये सब चीज़ें जो हैं स्पष्ट रूप से तथ्य हैं और हमारे आरोप जो है निराधार नहीं है, तथ्यपूर्वक हम लोग आरोप आरोप नहीं लगा रहे हैं, सिर्फ बता रहे हैं कि इन लोगों को आपने सत्ता दी थी, इन लोगों ने क्या किया आप लोगों के साथ।
तो अगर कांग्रेस आती है सत्ता में तो क्या महाकाल लोक का जो निर्माण है उसके ऊपर जांच बिठाई जाएगी?
जांच भी बैठाई जाएगी और उसका जो उचित सौंदर्यीकरण और उसकी व्यवस्थाएं होनी चाहिए वो होंगी। और उससे भी बड़ी बात कि महाकाल मंदिर दर्शन करने के लिए सभी लोगों के लिए निःशुल्क व्यवस्थाएं जारी होगी। हम सुचारू रूप से लोगों को दर्शन कराने की सुविधाएं मुहैया कराएंगे।
बगावत भी कांग्रेस में बहुत देखने को मिल रही है मालवांचल के पूरे क्षेत्र में, उज्जैन में भी थोड़े बहुत सुर जो हैं वो नजर आए, थोड़ी मुश्किल बागी बढ़ा सकते हैं?
नहीं, अभी की तारीख में तो हमारे मालवांचल में काफ़ी जगह पे कोई बागी नहीं है और जहाँ तक थोड़े बहुत था तो सब लोग अपने जीवन में प्रयास करते हैं, सबको थोड़ा भला बुरा लगता है। दो तीन दिन में नाराज़गी अपने आप आदमी की दूर हो जाती है। हम एकजुट होकर के मैदान में हैं क्योंकि हमारा मुकाबला आपस में नहीं, भारतीय जनता पार्टी की कुरीतियों पे है और कुशासन के ऊपर हम लोगों का मुकाबला है।
तीन दिसंबर को रिजल्ट आएगा, रिजल्ट को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे?
रिजल्ट तो निश्चित तय हो चुका है, सिर्फ डिक्लेरेशन उसका बाकी। तीन तारीख को मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बन रही है, उत्तर दक्षिण दोनों कांग्रेस के विधायक बनेंगे और विधायक नहीं बनेंगे वो सेवादार बनेंगे। आप मेरी बात ही याद रखिएगा, इस बार सेवादारों की सरकार बनने वाली है। प्रमुख सेवादार हमारे कमलनाथ जी रहेंगे, हम सब उनके अनुयायी बनकर के जनता जनार्दन की सेवा करेंगे।
बिल्कुल, तो Chetan Yadav यहाँ हमारे साथ जुड़े और उन्होंने यहाँ पर 170 सीटें जीतने का एक तरफ जहाँ दावा किया, वहीं महाकाल लोक को लेकर भी कहा कि जो भ्रष्टाचार के आरोप कांग्रेस लगा रही है, अगर सत्ता में आती है कांग्रेस तो उस पर भी जांच बिठाई जाएगी। हालांकि तीन दिसंबर का वो दिन जब चुनाव के नतीजे आएंगे और फैसला जो जनता है वो करेगी, लेकिन बड़ा दावा यहाँ पर Chetan Yadav करते हुए दिखाई दिए। कैमरा पर्सन दीक्षा के साथ उज्जैन से MP Tak के लिए आकांक्षा ठाकुर।